नमस्कार साथियों, JHARKHAND FIGHTERS में आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग लेकर आए हैं भारत के भूगोल से संबंधित प्रश्न जो Previous year का है। तो चलिए क्वेश्चन की ओर चलते हैं। पहला क्वेश्चन है, मतलब ब्रह्मपुत्र नदी तिब्बत में किस नदी से जानी जाती है? ये देखिए JPSC 2003 में पूछा गया था। ऑप्शन ए है पद्मा, बी है चंकमुडुंग, सी है सांगपो या फिर हिमजुग। इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों सांगपो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बोलता नर्मदा नदी के उद्गम स्थल क्या है? क्या है नर्मदा नदी का उद्गम स्थल क्या है? देखिए ये भी क्वेश्चन 2003 में पूछा गया है JPSC में। तो ऑप्शन है अमरकंटक, मुल्ताई, मऊ या फिर देवास। तो इसका आंसर हो जाएगा अमरकंटक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की तटरेखा की कुल लंबाई लगभग है 3500 किलोमीटर, 7500 किलोमीटर, 6000 किलोमीटर या फिर 9500 किलोमीटर। तो इसका आंसर हो जाएगा 7500 किलोमीटर। कितना हो जाएगा? 7500 किलोमीटर। निम्नलिखित में से कौन सी नदी एस्चुरी नहीं बनाती है? ऑप्शन ये है नर्मदा, ताप्ती, मांडवी, महानदी। इसका आंसर हो जाएगा महानदी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बोलता मैदानी क्षेत्र में पारिस्थितिक संतुलन बनाए रखने के लिए वन आवरण का न्यूनतम प्रतिशत है कितना है? देखिए ऑप्शन देखिए, 75%, 40%, 33%, 20%। इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों 20%। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य मंदाकिनी के केंद्र का चक्कर कितने वर्षों में लगाता है? 250 मिलियन वर्ष, 500 मिलियन वर्ष, 100 मिलियन वर्ष, 50 मिलियन वर्ष। इसका आंसर हो जाएगा 250 मिलियन वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तिब्बत के पठार की समुद्र तल से औसत ऊंचाई क्या है? 2 किलोमीटर, 3 किलोमीटर, 4 किलोमीटर, 5 किलोमीटर। इसका आंसर हो जाएगा 5 किलोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमारी आकाश गंगा के केंद्रीय की परिक्रम, परिक्रमा करने में सूर्य को समय लगता है। मिलियन वर्ष में पूछा गया है कितने मिलियन वर्ष लगता है। इसका ऑप्शन है 25 मिलियन वर्ष, 100 मिलियन वर्ष, 250 मिलियन वर्ष, 500 मिलियन वर्ष। तो आकाश गंगा के केंद्र की परिक्रमा करने में सूर्य को कितना समय लगता है? 250 मिलियन वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी तल की आयु लगभग कितनी वर्ष पुरानी मानी जाती है? 300 बिलियन वर्ष, 150 बिलियन वर्ष, 4.6 बिलियन वर्ष या फिर 100 बिलियन वर्ष। तो इसका आंसर हो जाएगा 150 बिलियन वर्ष।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में आप्लावी वन कहाँ पाए जाते हैं? पूछा जा रहा है आप्लावी वन कहाँ पाया जाता है? अंडमान में, सुंदरवन में, हिमालय की दक्षिणी ढाल में या फिर अरावली में? इसका आंसर हो जाएगा सुंदरवन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बोलता अपनति, अपनति व अभिनति का उद्भव किसके कारण था? भूकंप के कारण, भ्रंश के कारण, ज्वालामुखी के कारण या फिर कायांतरित वलन के कारण? इसका आंसर हो जाएगा कायांतरित वलन के कारण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में निम्नलिखित में से कौन सा मृदा प्रारूप लोहे का अतिरेक होने के कारण अनुर्वरक होता जा रहा है? मरुस्थलीय बालू, जलोढ़, पोडजोलिक या फिर लेटेराइट। इसका आंसर हो जाएगा लेटेराइट। एक विमान 30 डिग्री उत्तरी अक्षांश व 50 डिग्री पूर्वी देशांतर में उड़ान भरता है और पृथ्वी पर विपरीत सिरे पर नीचे उतरता है, वह कहाँ उतरेगा? 30 डिग्री उत्तरी अक्षांश व 50 डिग्री पश्चिमी देशांतर, 30 डिग्री दक्षिणी अक्षांश व 50 डिग्री पश्चिमी देशांतर, 50 डिग्री उत्तरी अक्षांश व 30 डिग्री पश्चिमी देशांतर या फिर 30 डिग्री दक्षिणी अक्षांश व 30 डिग्री पश्चिमी देशांतर। तो चलिए हम लोग इसका आंसर जानते हैं। इसका आंसर हो जाएगा 30 डिग्री उत्तरी अक्षांश और 50 डिग्री पश्चिमी देशांतर। नेक्स्ट क्वेश्चन बोलता है विली विली है, मतलब विली विली क्या है? विली विली एक प्रकार का वृक्ष जो शीतोष्ण कटिबंध उगता है या फिर एक प्रकार की हवा जो मरुस्थल में चलती है, उत्तर पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया का उष्णकटिबंधीय चक्रवात है या फिर लक्षद्वीप समूह के निकट सामान्यतः पाई जाने वाली मछली का एक प्रकार है। बोलता है विली विली क्या है? तो चलिए इसका हम लोग आंसर जानते हैं। इसका आंसर हो जाएगा उत्तर पश्चिम ऑस्ट्रेलिया का उष्णकटिबंध चक्रवात है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चावल की खेती के लिए आदर्श जलवायु परिस्थितियां हैं। ऑप्शन ये है 100 सेंटीमीटर से ऊपर वर्षा और 25 डिग्री सी से ऊपर ताप, या फिर फसल की पूरी अवधि के लिए ठंडी और नम जलवायु, या फिर 100 सेंटीमीटर से कम वर्षा, 25 डिग्री से 25 डिग्री सेल्सियस से कम ताप, या फिर पूरी फसल अवधि में कुछ गर्म और शुष्क जलवायु। तो इसका आंसर हो जाएगा 100 सेंटीमीटर से ऊपर वर्षा और 25 डिग्री सेल्सियस से ऊपर ताप। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सर्वाधिक दूध देने वाली बकरी की नस्ल है कि बकरी का नस्ल कौन सा है जो भारत में सर्वाधिक दूध देती है, सबसे ज़्यादा दूध देती है? जमुनापारी, बी बारबरी, सी काली बंगाली या फिर बीतल। इसका आंसर हो जाएगा जमुनापारी। प्राचीन भारतीय ऐतिहासिक भूगोल में रत्नाकर नाम सूचक था।
ऑप्शन है अरब सागर, हिंद महासागर का, या फिर बंगाल की खाड़ी का, या फिर प्रयाग में गंगा, जमुना और पौराणिक नदी सरस्वती के संगम का। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों हिंद महासागर का। क्या हो जाएगा? हिंद महासागर। नेक्स्ट है, करेरा अभयारण्य कहाँ है? बोलता है करेरा अभयारण्य भारत में कहाँ है? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, उड़ीसा, तमिलनाडु। इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों मध्य प्रदेश। करेरा अभयारण्य कहाँ है? मध्य प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमालय की रचना समांतर वलय श्रेणियों से हुई है, जिसमें से प्राचीनतम श्रेणी है। मतलब प्राचीनतम श्रेणी कौन सा है? बृहत हिमालय श्रेणी, निम्न हिमालय श्रेणी, या फिर शिवालिक श्रेणी, या फिर धौलाधर श्रेणी। इसका आंसर हो जाएगा बृहत हिमालय श्रेणी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कैलाश पर्वत कहाँ स्थित है? तो भारत में, चीन में, नेपाल में या फिर तिब्बत में। इसका आंसर हो जाएगा तिब्बत में। देखिए दोस्तों, जितना भी क्वेश्चन है पिछले एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है। भारत में कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं? छः, सात, पाँच, आठ। इसका आंसर हो जाएगा आठ। जम्मू कश्मीर हट गया तो अभी क्या हो जाएगा? सात हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चिल्का झील किस प्रदेश में स्थित है? द चिल्का झील कहाँ पे है? तो पश्चिम बंगाल, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, उड़ीसा। इसका आंसर हो जाएगा उड़ीसा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सहारा रेगिस्तान कहाँ है? सहारा रेगिस्तान कहाँ है? तो बोलता है दक्षिणी अफ्रीका या फिर दक्षिण पश्चिम अफ्रीका, उत्तरी अफ्रीका या फिर उत्तर पूर्वी अफ्रीका। तो इसका आंसर हो जाएगा उत्तरी अफ्रीका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धरती का केंद्र किस तत्व का बना हुआ होता है? एल्यूमिनियम का, क्रोमियम का, लोहा का, सिलिकॉन का। इसका आंसर हो जाएगा लोहा का। इनमें से किस नदी का उद्गम भारत में नहीं हुआ है? क्या बोलता है, किस नदी का उद्गम भारत में नहीं हुआ है? तो ब्यास, चिनाब, रावी, सतलज। इसका आंसर हो जाएगा सतलज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से किस ग्रह के सबसे अधिक प्राकृतिक उपग्रह है? बोलता है कौन सा ग्रह है जिसका सबसे अधिक प्राकृतिक उपग्रह है? बृहस्पति, मंगल, शनि, शुक्र। इसका आंसर हो जाएगा शनि। बोलता है चंद्र ग्रहण कब लगता है? जब पृथ्वी एवं सूर्य के मध्यम मध्य चंद्रमा आ जाता है, जब सूर्य एवं चंद्रमा के मध्य पृथ्वी आ जाता है, जब सूर्य एवं पृथ्वी के बीच चंद्रमा आ जाती है, या फिर इनमें से कोई नहीं। इसका आंसर हो जाएगा जब सूर्य एवं चंद्रमा के मध्य पृथ्वी आ जाती है तब क्या होता है?
चंद्र ग्रहण लगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उधर डीजल लोकोमोटिव कारखाना कहाँ है? डीजल लोकोमोटिव कारखाना कहाँ है? कानपुर, बनारस, भोपाल या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों बनारस। क्या हो जाएगा? बनारस। तो कौन सी जलधारा हिंद महासागर की गर्म जलधारा है? होता है हिंद महासागर का कौन सा <clears throat> जलधारा है जो गर्म जलधारा है? तो इसका ऑप्शन है पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया धारा या फिर पेंगुला धारा या फिर अगुलहास धारा, पूर्वी ऑस्ट्रेलिया धारा। इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों अगुलहास धारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीमेंट का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? तो सीमेंट का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? तो गुजरात, आंध्र प्रदेश, कर्नाटका, राजस्थान। इसका आंसर हो जाएगा आंध्र प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वाधिक सूती वस्त्र कारखाने किस राज्य में स्थित है? मतलब सूती वस्त्र का जो कारखाना है वो सबसे ज़्यादा कौन सा राज्य में है? तो महाराष्ट्र है, तमिलनाडु, गुजरात, कर्नाटक। इसका आंसर हो जाएगा तमिलनाडु। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा है। तिथि रेखा कौन सा है उसके बारे में पूछा जा रहा है। अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा तो विषुवत रेखा या फिर नब्बे डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा या फिर जीरो डिग्री देशांतर रेखा या फिर एक सौ अस्सी डिग्री देशांतर रेखा। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों एक सौ अस्सी डिग्री देशांतर रेखा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारह सौ अठारह ईस्वी में प्रथम सूती वस्त्र कारखाना फोर्ट ग्लोस्टर में लगाया गया था, यह किस राज्य में स्थित है? मतलब फोर्ट ग्लोस्टर में सूती के वस्त्र का प्रथम उद्योग लगाया गया था अठारह सौ अठारह ईस्वी में, ये कौन सा प्रदेश में, कौन सा राज्य में स्थित है? तमिलनाडु, महाराष्ट्र या फिर पश्चिम बंगाल या फिर गुजरात। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों पश्चिम बंगाल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसका गलत संयोजन संयोग बैठाया गया है? बोलता है कौन सा गलत है? देखिए यूरेनियम झारखंड, पेट्रोलियम मुंबई गुजरात या फिर मैग्नीशियम जम्मू कश्मीर या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों मैग्नीज जो है वो जम्मू कश्मीर में, मुंबई में नहीं है। उधर क्षेत्रफल के आधार पर भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? उत्तर प्रदेश, गुजरात, महाराष्ट्र, राजस्थान। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों राजस्थान। ये दो हज़ार सात का है, पूछा गया क्वेश्चन, अभी का देख लीजिएगा आप लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य से पृथ्वी की दूरी कितनी है? क्या है? सूर्य से पृथ्वी की दूरी कितनी है?
दस पॉइंट आठ दो करोड़ किलोमीटर या फिर चौदह पॉइंट नौ छः करोड़ किलोमीटर, पाँच पॉइंट सात नौ करोड़ किलोमीटर या फिर बाईस सौ उनासी करोड़ किलोमीटर। तो इसका आंसर हो जाएगा चौदह पॉइंट नौ छः करोड़ किलोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से भारत का कौन प्रांत बड़ी संख्या में, कौन प्रांत या राज्य बड़ी संख्या में दूसरे राज्यों की सीमाओं को स्पर्श करता है? Option A Andhra Pradesh, Jharkhand, Bihar, Uttar Pradesh. इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों उत्तर प्रदेश। नेक्स्ट है, असम का कौन पूर्व जिला भारत का तेईसवां राज्य बना? बोलता है असम का कौन सा पूर्व जिला जो था वो भारत का तेईसवां राज्य बना? त्रिपुरा, नागालैंड, मिजोरम और फिर इनमें से कोई नहीं। इसका आंसर हो जाएगा मिजोरम। मिजोरम जो था वो असम का जिला था, पूर्व जिला था, पहले जिला था इसका। बोलता साइलेंट वैली किस राज्य में स्थित है? साइलेंट वैली कहाँ पे स्थित है? तमिलनाडु, असम, केरल, अरुणाचल प्रदेश। इसका आंसर हो जाएगा केरल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत कितने पिन कोड में विभक्त है? बोलता है कितने पिन कोड में भारत भारत विभक्त है? पाँच, छः, सात, आठ। इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों आठ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिग इंजन का निर्माण कहाँ होता है? बोलता है कि मिग इंजन का निर्माण कहाँ होता है? नासिक, बेंगलुरु, औजार या फिर कोरापुट। इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों कोरापुट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दक्षिण अफ्रीका का कौन सा नगर बंदरगाह नगर नहीं है? बोलता है दक्षिण अफ्रीका का कौन सा नगर है जो बंदरगाह नगर नहीं है? प्रिटोरिया, केपटाउन, पोर्ट एलिजाबेथ या फिर ईस्ट लंदन। इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों प्रिटोरिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाटा नगर किस राज्य में स्थित है? बाटा नगर जो है वो किस राज्य में स्थित है? महाराष्ट्र, तमिलनाडु, पश्चिम बंगाल, उत्तर प्रदेश। इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों पश्चिम बंगाल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेनाडियम का प्रयोग किस उद्योग में किया जाता है? तो वेनाडियम का जो प्रयोग होता है वो किस उद्योग में किया जाता है? लौह इस्पात उद्योग, चांदी उद्योग, एल्यूमिनियम उद्योग या फिर तांबा उद्योग। इसका आंसर हो जाएगा लौह इस्पात उद्योग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभ्रक का प्रयोग किस उद्योग में किया जाता है? अभ्रक का जो प्रयोग है वो किस उद्योग में किया जाता है? तो कोयला उद्योग, बिजली उद्योग, इस्पात उद्योग या फिर कांच उद्योग। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों बिजली उद्योग में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के ऊन उत्पादन बढ़ाने के लिए भेड़ की निम्नलिखित नस्लों में से कौन सी नस्ल को आयोजित किया गया है? बोलता है ऊन उत्पादन को बढ़ाने के लिए भेड़ का कौन सा नस्लों का यूज, यूज किया जाता है? तो इसका ऑप्शन है चोकला, मागरा, बेलारी या फिर मेरीनी, मेरीनो। इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों मेरीनो। दोस्तों आज का सेशन यहीं पे समाप्त होता है। हमारा आज का सेशन अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और हमारा चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you. फिर मिलते हैं हम।